नमस्कार मित्रों, हमारा आज का विषय है प्रकाश छायाएँ एवं परावर्तन। हम हमारे चारों ओर अलग अलग प्रकार की रंग बिरंगी वस्तुएँ देखते हैं, पर क्या कभी इन्हें देखकर आपने सोचा है कि यह वस्तुएँ हमें किस प्रकार दिखाई देती हैं? या इन्हें देखने के लिए किसी प्रकार के प्रकाश का होना ज़रूरी है? और क्या अंधेरे में हमें ये वस्तुएँ नहीं दिखती? अंधेरे में ये हम, अंधेरे में हमें ये वस्तुएँ क्यों नहीं दिखती? कुर्सी, चित्र अथवा जूते जैसी वस्तुओं के बारे में आप क्या कहेंगे? इन्हें आप तभी तक देख सकते हैं जब प्रकाश एक दीप्त वस्तु जैसे सूर्य, टॉर्च अथवा विद्युत का प्रकाश से इन वस्तुओं पर पड़ता है, तब हमारे आँखों की ओर जाता है और हमें यह वस्तुएँ दिखाई देती। तो हमारी विषय सूची कुछ इस प्रकार है। सबसे पहले हम प्रकाश का महत्व जानेंगे, फिर हम जानेंगे कि पारदर्शी, अपारदर्शी तथा पारभासी वस्तुएँ क्या होती हैं, फिर हम छाया के बारे में थोड़ा और जानेंगे और फिर हम दर्पण तथा परावर्तन के बारे में बात करेंगे। हम अपने चारों ओर अनेक प्रकार की रंग बिरंगी वस्तुएँ देखते हैं। जैसे स्कूल जाते समय हम अनेक प्रकार की वस्तुएँ देखते हैं, कार, बस, साइकिल, वृक्ष, जंतु आदि। लेकिन रात्रि के समय जब पूर्ण अंधकार हो जाता है तब हमें यह दिखाई नहीं देती। क्या कभी आपने सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? किसी भी वस्तु को देखने के लिए हमें प्रकाश की ज़रूरत होती है। यह प्रकाश टॉर्च के बल्ब से हो सकता है या फिर सूर्य का प्रकाश हो सकता है। दिन के समय सूर्य के प्रकाश के ज़रिए हम चीज़ हम वस्तुओं को आसानी से देख सकते हैं। वस्तुओं को तीन श्रेणी में विभाजित किया जा सकता है, अपारदर्शी, पारभासी और पारदर्शी। यदि हम वस्तु के आर पार ना देख सकें तो वह वस्तु अपारदर्शी कहलाती है। यदि हम किसी वस्तु के आर पार देख सकें परंतु स्पष्ट नहीं, ऐसी वस्तुओं को पारभासी कहते हैं। यदि हम किसी वस्तु के आर पार देख सकें तो वह वस्तु पारदर्शी कहलाती है। चलिए अब जानते हैं कि छाया क्या होती है। अब प्रत्येक अपद अपारदर्शी वस्तु को धूप में ज़मीन से कुछ ऊंचाई पर एक एक करके पकड़िए। धरती पर आप क्या देखते हैं? आप जानते हैं कि धरती पर बने यह गहरे काले धब्बे वस्तुओं की छाया के कारण हैं। छाया को देखने के लिए हमें प्रकाश के एक स्रोत की ज़रूरत होती है। बिना प्रकाश के आप रात्रि में या एक अंधेरे कमरे में छाया नहीं देख सकते।
छाया को देखने के लिए आपको सूर्य या किसी किसी प्रकाश के किसी अन्य स्रोत की ज़रूरत होती है। छायाओं से हमें वस्तु की आकृति के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त होती है। कभी कभी तो छाया हम सभी को वस्तु की आकृति में भ्रमित भी कर सकती है। दर्पण तथा परावर्तन। हम सभी घर पर दर्पणों का प्रयोग करते हैं। आप दर्पण में अपने चेहरे को देखते हैं। जो आप देखते हैं, वह दर्पण में आपके चेहरे का परावर्तन है। हम दर्पण के सामने रखी हुई वस्तुओं का परावर्तन भी दर्पण में देखते हैं। कभी कभी हम झील अथवा तालाब के पानी में पेड़ों, इमारतों तथा अन्य वस्तुओं का परावर्तन भी देख सकते हैं। दर्पण अपने ऊपर पड़ने वाले प्रकाश की दिशा को बदल देता है। यह यह दर्शाता है कि प्रकाश सरल रेखा के अनुदिश गमन करता हुआ दर्पण से परावर्तित हो जाता है। सारांश। हमने सीखा कि प्रकाश क्या होता है। वस्तुएँ तीन प्रकार की होती हैं, पारदर्शी, परभासी और अपारदर्शी। छाया के बारे में भी हमने काफ़ी कुछ जाना। हमने जाना कि छाया बिना प्रकाश के नहीं बन सकती और हमने यह भी सीखा कि दर्पण में वस्तु का परावर्तन दिखता है और प्रकाश सरल रेखा की अनुदिश गमन करता हुआ दर्पण से परावर्तित हो जाता है। धन्यवाद।